सब तो पहला सारे नों साथ शुर्यका स्वागते तो डासंदीप सिंग क्लासिज दे वेच आज दी इस मैंत दे सेकंड लेक्चर अपां इस वीडियो दे वेच अपां नंबर सिस्टम दे बारे गाल करांगे जो की जड़ास लेबल्स दे वेच इस फर्स्ट नंबर ते ही है तुसी वीडियो दे अंड तक तुसी सारे बने रही हो इस सारे लिए इंपॉर्टेट है नले दे वेचे काफी जड़ी बेसिक नॉलेज हो सारे यां दे जड़ी हो हो एक वार रवाइस हो जोंगी जिनन नूँ पता है जिन नहीं पता हुना दे जड़े कलियर है कंसेप्ट रखी होने हो काट प्ताइब स्टिक्क सीज़ाय क्या लात्या है सुनकी पहले व्यूंत स्टार्टल के रहे चैण हूं भत है जी आफ्रोग ऊबसे लेंगूईज देख के मतलब ऑन सीजिघ शारे ने पर गॉह टो enquर्म्ण लामद हिए और so on बस 0 उन्हों छट के सारे बाक्की डड़े की ने वो natural numbers ने ठीक है सो second number ते आजानदा है whole number ठीक है so whole number ते देखो natural numbers देवेच सरफ एक चीज़ दर difference है whole number देवेच की आजानदा है 0 बाक्की सारे natural numbers ही हुँ देने देवेच 1,2,3,4,5 ठीक है so whole numbers के ड़े हुँ देने whole दा मतलब की हुँदा है सारे याद दे वीच जीरो भी आजानदा है ठीक है so 0 तो लाएके जड़े शुरू हुँ देने whole number हुँदेने और जड़े 1 तो start हुँदेने natural numbers ठीक है so तीसरे number ते जड़े सारे को आजानदेने even numbers ठीक है even numbers केड़े हुदेने even numbers are always divisible by 2 मतलब जड़े 2 दे ना टिवाइड हो सारे जानदेने ओ केड़े हुदेने even number मतलब 2 odd number odd number मतलब केड़े हो के जड़े 2 दे ना टिवाइड़ नहीं हुदे मतलब 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, और so on ठीक है तो आप अग्गे चाल दे है तो इस तो बाद और नमबर तो बाद एधी विच अगले आया है निया प्राइम नमबर जड़े बहुत ज़्यादा इंपोर्टन ने ठीक है तो प्राइम नमबर के ड़े हों देने नमबर्स विच आड़ डिविजिवल बाई वन एंड दा नमबर इटसल मतलब कि जो वन ड़े हो जड़े और जड़ा वन नमबर है वो खुद देना डिवाइड हो वे ठीक है तो कि उन्दे ने प्राइम नमबर्स मतलब 2, 3, 5, 7, 11, 13 तुझी सारे देख सतने को 2 जादा 1 ते डवाइड होंदा है जा 2 ते डवाइड होंदा है 3 वी जा 1 ते डवाइड होंदा है जा 3 ते 5 वी जा 5 ते डवाइड होंदा है जा 1 ते ठीक है जो अपने टेबल ते और जो 1 ना जटेट डवाइड हुन दे हों ठीक है सो केड़े हुन देने प्राइम नंबर्स ठीक है सो प्राइम नंबर्स तो जटेट अग्गे नंबर आ जान दे वो आ जान देने composite numbers composite numbers so composite numbers केड़े हुन देने so composite numbers which are also divisible by other numbers other than 1 मतलब हों इक नुछाड़ के यहां 2 तो वाद नंबरां ते जटेट डिवाइड हुन दे हुन ओ केड़े हुन देने composite numbers ठीक है उन मतलब जी एक्जामपल आप लिए 6 12 और 15 उन देखो जड़ा 6 है जड़ा 6 है यह 2 दे टेबल ते भी जानदा है और 3 दे टेबल ते भी जानदा है जड़ा 12 है वो 2 ते भी जानदा है 3 ते भी जानदा है 4 ते भी जानदा है और 6 ते भी जानदा है 15 15 के ते जानदा है देखो 3 ते जानदा है और 5 ते जानदा है ठीक है सो मतलब 2 और more than 2 ठीक है मतलब जड़े 2 मतलब का टुकार 2 जड़े या नंबर उन आल डवाइड होने चाहिए ठीक है 2 और more ठीक है सो composite numbers तो बाद composite numbers तो बाद आ जानदेने integers ठीक है सो integers के ड़े होनदेने integers कई जड़े student ने वो काफी यह दे बेच confused होनदेने integers नो एक नाले होर का integers नो उसी z न डिनोट कर दी है कई बाद ठीक है सो integers की होनदा है मतलब आपा इन्हों याद रखिए कि negative infinity तो लेके positive infinity तक सारे हों टीजर सुन देने मतलब negative तो लेके positive तक मतलब minus 3 minus 2 minus 1 0 1 2 3 मतलब minus 3 तो लेके 3 तक मतलब so on तक जड़े है मतलब इन टीजर से ने ने नंबर से दे वेचे सारे है negative भी आ जान देया ठीक है so मतलब minus 3 तो लेके minus 2 देवे जिनने भी नंबर ने points दे वेचे जा कह लिए आपा ते वो सारे की हो जान देने integers हो जान देने मतलब main असी याद रखिए कि minus negative तो minus positive तक जड़े हों देने integers ठीक है तो यदे वेचे जड़ा 0 है वो दी कहमियत है 0 की है कि 0 is a number which is neither positive nor negative ठीक है सो अग्गे चाल दे है सो अग्गे जड़ा आंदा है rational number सो ठीक है rational number सो rational number केड़े हों दे numbers which are written in the form of P over Q मतलब जड़े बटे याँ दे वेचे sum हों देने जड़े बटे याँ दे वेचे number हों देने कोई भी number हो सकता है 2 over 5 3 over 5 4 over 5 सो मतलब points दे वेचे जड़े आया देने अपना उना नुँ decimals देवेच भी जड़े आया देने वो सारे की हों देने rational number हों देने ठीक है दो rational number तो बाद एर rational number हों देने ठीक है इर rational number दे वेचे केड़े आया देने मतलब the square root of a non perfect number ठीक है नॉन पर्फेक्ट मतलब 2 अंडरूट 2 अंडरूट 3 मतलब उन्य देवेचे प्रॉपर नहीं है जी में कैसी कही है कि 4 अंडरूट की हुदा है 2 ठीक है मतलब एक पर्फेक्ट कोई नमबर है जो असे होते वीच वचो बाहर लाए सकते हैं पर जोदो कोई दा पर्फेक ना हुए मतले जो एक ररेशनल साने है फिरेंजो इस को बाद एक हो रहे हैं है अन्हों हम आपके दर dal रियल नंबर्स और ढ़ीरल नंबर्स कुन देया रियल लंबरसने की ओल रेशनल एडरायसरनल नंब एक रेडरा कार्ड गोड़ मतलब जड़े रैशनल और ये रैशनल जदो कठे आ जान देने ओकी होए जान देने रियल नंबर्स होए जान देने ठीक है तो उस तो बाद आपा चाल दें अग्गे इस तो अग्गे होण आपा देख देयां कि ये ता सारे चलो बेसिक होगे ये वेच आपनों बतल लागे है तो देखोण आपा एक अग्गे वाद देयां एधे वेच एक होड़ बड़ी इंक्पोर्टेट चीज आन दिए वो कियां दिए कि फॉर्मुलाज ने एक दो टूटल तिन ने फॉर्मुले ठीक है उन्हों आप बस याद रखने है जिदे भी चांदा है कि faind the sum of numbers find the sum of numbers वी बड़ी इंपोर्टेट है जिवें की साड़े को कोई N natural numbers ने ठीक है साड़े को कोई N natural numbers ने ठीक है साण वो पूछ सकतेया कि इना the sum मों दसो किन द मना होए ठीक है सो मतलब कुछ भी हो सकता है सो ओधा फॉर्मला होंदा है कि सादे को n नेचुरल लंवर्स ने सो ओधा जड़ा फॉर्मला है आओ की होंदा है n इंटू n प्लस 1 डिवाइड़ बाइ 2 मतलब एदे नाड़ असी कोई भी वेल्यू किन्नी भी वड़ी कोई वेल्यू होवे वसी असानी दे नाड़ इनू असी फाइंड कर सकते हैं जिमें आप पहुने यहते देख लाने है कि मालो सा नुकूर कवे कि फर्स्ट जड़े टैन ने अब चलो उद्धी छोटे जी रकम तो शुरू कर लाने हाना फर्स्ट टैन या ट्वन्टी जड़े नंबर्स ने उना दे तूसी नैचुरल लंबर्स ने उनन द 동안 सम दस्व ए वेका ठीके मतलव कि जड़े फर्स्ट टैनने ज़वन्टी ने नैचुरल लंबर्स ने सो ओधा यहता उनसर है विए व किए एगा तो उसे देख साथ दें, जए 10 है, मतलब किस अड़को n दी वैल्यू किनी आगी? 10 तो उसे 10 दी वैल्यू ने इते पुट कर दाना है तो अड़को की बाँ जाना? 10 multiply by 10 plus 1 मतलब 11 divided by 2 तो इन्हों solve करांगे किन आगया? तो अड़को 55 आँसर आगया तो मतलब जड़े पहले 10 natural numbers ने असी जदो उन्हों add कर दें ते सड़को आँसर किन ना जानदा है 15 तो एदा एंसी मतलब काफी अगयता कसी नूँ अदा solve कर सकते हैं जमेशा उन्हों कोई पुछलबे कि जड़े first 10 10 आपको कर लिया first 100 natural numbers दात उसी sum 200 तो मतलब उन्हों अपने को ठीड़ी एंडी value है हो किनी आगी सड़े को 100 तो आपा 100 कि दगरांगे यह थे put कर दांगे sum of 100 natural numbers ठीक है तो आपा की करांगे सड़े को हो जाना n into n plus 1 over 2 मतलब 100 into 100 plus 1 मतलब 101 over 2 तो इन्हों सी solve करांगे देखो 50 आगया तो 50 into 101 इन्हों सी solve कर लांगे साड़े को answer आजेगा तो देखो 50 नो आपा 100 ना कर दिए साड़े को किन्ना आ गया 5000 आ गया तो 5000 आपा 100 दे बीच्चों एक 80 की करिए 50 80 की कर दिए minus कर दांगे तो आपा 100 कर लांगे तो इन्हों दूजे तरीके ना सी नो नॉर्मल भी आसी कर सक दिया तो इसी से 10 multiply कर लो तो इन्हों की तरह confused ना होई है तो इन्हों जोदा सी 50 ना कर दांगे साड़े को कि answer आ गया 5 1 का 5 5 0 का 0 और 5 1 का 5 0 5 और साड़े को 5 0 5 0 answer आ गया ठीक है तो जड़ा यह तरीका है यह मतलब एद्दा है कि जदो भी कर आड़े को 100 कोई करीब होगे असी नो होर की तरीके ना किददा multiply कर सादिया जिमें कि जदो भी 100 बेस होगे मतलब आसी 50 नो आसी 101 ना मुशकल आंदिये अगर आसी 100 नाल कर ये जल दिया असर आंदा है तो जदो एद्दा होगे तरीके नो एद्दा कर सकते हैं कि 50 नो पहला 100 नाल जमा करके multiply करके प्लस 50 एड़ कर दिये तो देखो ताम यह आसर साद डाउन नहीं आना है ठीक है तो उग्गे चल दिया अगला इड़ा है सम में होदे वेच आंदा है कि सम ओफ स्क्वाइर्ज ओफ की आंदा है सम ओफ सम ओफ स्क्वाइर्ज ओफ फर्स्ट एन नेचुरल numbers ठीक है मतलब कि जवाद मालं अगलक साद को एदधा होगे 1 दा square 2 दा square 3 दा square सम एदधा होगे साद को जदो एदधा होँगा तो अगला वदा साद फॉर्मुला की हनी दा है n इन्टू n प्लस 1 ठीक है और 2 n प्लस 1 divided by six ठीक है मतलब साथ एको अगर squares दे वेचे दा number होंगे ते असी असानी दे नाल की कर सकदे है असी natural numbers जड़े ने squares ने उना दे असी उना दा जड़ा answer अराम दे नाल काड सकदे है तो अगर असी normally देखे करके कि असी कहिए होएगा तो असी की कर रहे है यह थे nd value की put कर दा नहीं है 10 तो देखो जो तो 10 put करांगे 10 multiply by 10 plus 1 11 10 into 2 20 मतलब 21 over 6 ठीक है इनो जो जो तो कर दांगे साड़े को proper answer किया जांगा 385 ठीक है साड़े को असानी दे ना ले है चीज साड़े को solve हो जानी है सो अगी कलास दे भी चांदा कि अगर साड़े को natural numbers दे cube होए मतलब जेकर असी होए कि sum of sum of cube of first n natural numbers natural numbers ठीक है सो देको cube आगया मतलब साड़े को रेदा होए कि 1 दा cube plus 2 दा cube plus 3 दा cube plus 4 दा cube दा so on एह होए तिसाडे को की formula होएगा ठीक है सो ओदा formula की होँदा है simple simple देखे से आपपा natural numbers दा वास दा की होए ना है square होए ना है so n into n plus 1 over 2 फिर की आणा है whole the square ठीक है बस इनना फरक है so जो दोसी इननों solve कर लूँआगे ते साडे को रांसर आजाएगा ठीक है so एदेवे चसी कोई भी यसी पूट करके देख लिए मतलब जापा देख लिए कि first जड़े 20 first जड़े 20 numbers ने natural numbers ने अगर उनना दा सी cube देखिये सारे दा मतलब कि 1 दा cube plus 2 दा cube plus 3 दा cube एदा कर दे कर दे मतलब 20 दा cube इन दा सम की होवेगा so formula दे according आसी देख देख दे आप वैल्यू पुट करदांगे ठीक है so मतलब n किना होगे ऐसा 20 so मतलब 20 multiply by 20 plus 1 मतलब 21 ठीक है divided by 2 ते सारे दा square ठीक है यहनू जैसी तुसी solve करना है थोड़ा जैसी नू कर सादे मतलब इनू दा समा multiply करता so जब इनू सारे नू सारे नू सी solve कर दा कि साड़को answer किना आवेगा 44100 ठीक है so यह साड़को लिए दा answer आ जाना है ठीक है so तुसी एतिन formula आपका एक दो terms से बहुत ज़्यादा use हुन दी है ने paper दे भीछ last year भी आया ऐसी ओ है local local value and face value ठीक है so देखो जड़ा local value है local value केड़ी हुन दी है local value केड़ी हुन दी है प्लेस वैल्यू भी कहते है आपका place value ठीक है so local value के हुन दी है place where the digit is ठीक है place value के हुन दी है where the digit is face value के हुन दी है face value हुन दी है ओ ही number ही मतलब आपका example देना देखिए तो आपका जल्दी समझ लगएगा so तुसी देख साड़े के number है 4, 5, 9, 3, 8, 6 ठीक है उन्हों दस देया तुसी उन्हों मतलब सामनों दब पुच्छे आया कि एस जड़ी number है एदे वेच place value of the digit 9 किया मतलब जड़ी 9 हा ओ दी place value किया 9 दी place value किया so उन्हों कित्दा देखांगे देखो आप एक तो शुरू हो जाँगे देखो पहला once tens hundred और thousand मतलब असी जखो पहला आप यह देखना है कि thousand आ गया ते जेड़ा उस जगा ते number है आप उन्हों वे वह ना multiply का देना है याद रखना जड़ा तरीका है so मतलब जड़ी 9 है 9 दी जड़ी place और local value है वो किन्नी है 9,000 मतलब तुझी 9 तो यह देखना है क्यों 9 वो केड़ी वड़ी series दे वेच है ठीक है मतलब 9,000 वड़ी series चाल रहा है मतलब पहला 9,000 सी फिर 900,000 होया 900,000,000 देखना है वो की हो गया साड़ा place और local value हो गया ठीक है ठीक है तो यह दे वीचे जड़ी face value है मतलब पुच्छन की 9 दी जड़ी face value की है 9 दी face value की है 9 ही ठीक है तो बस यह दे तुसी याद रखना है कि local और place value की होंदी है कि जित्ते वो number होवे तो असी मतलब वो देख लाना है आप वन स्टेंस थाउजंड 100 थाउजंड करके क्यों केड़ी place ते आंदा है ठीक है तो उन्हों ना multiply करके असी इन्हों solve कर देना है ठीक है तो एदे वीचे एदे वीचे आप ता नो question दे regarding ता नो जल्दी की चीज़ पता लगेगी इस तो बाद आप वीडियो नो खत्म करांगे तो एदे वे चेड़ा last year आप question आया सेगा आप उधे उत्ती नजर मारांगे तो पिछली बार question आया सेगा कि वो कहनदे दस्व की difference की कहनदे या की difference of face value and face value and place value place value of 8 in 4803 ठीक है उन्हों देखो इदे विच की कहनदे है कहनदे की difference of face value and place value उन्हा दे difference दसो किन ना आवेगा ठीक है सो मालों साडेकर ने तिन option आसा नो देती है ने उकी कहनदे पहली option की है a option है 592 b option की है 0 c option की है 8 और साडेकर c option की है 8 और साडेकर d option की है 792 सो देखो इदा answer की आवेगा सो इन्हों नॉर्मल देखने है पहला जिद्धा पह देखा है कि पहला पह प्लेस वैल्यू प्लेस वैल्यू देखांगी की है प्लेस वैल्यू मतलब local value सो देखो इदी place value 8 दी पुछी है नने सो इससे देवेच 8 जड़े केड़े place देखो once, tens, और hundred hundred place देखो सो मैं की क्या सी जदो hundred आवेगा उसी place देखा नंबर आप उन्हों multiple कारदा है सो मतलब 800 800 आगया सो minus difference उन्होंने पुछा है सो face value 8 दी face value की हुई 8 ही सो minus कारदेना है सो 800 चो 8 minus की ता सा ड़ेगा answer किन आ गया 792 बस देखो एनक sum से का ठीक है सो एक sum मैं ता नुए थे पुछांगा थे तुसी hope मिन उमीद है कि तुसी जड़ी comment देवेच तुसीरा answer जिरूर लिखूंगे सो ठीक है सो answer जड़ा है तो अड़ेली question है की है तुसी difference ही दसना है कि the difference the difference in the place value of 4 in 40043 is ठीक है the difference in the place value of 4 in 40043 उन देखोंगे तुसी तिया रखना है यह देवेच उनने place value दे ही काल कीती है यह देखोंगे face दा ने different पुछया ठीक है सो तुसी यह दा answer दसना है सो ताड़ेको option हा में ता नो दिनना सो ए option की है 3 0 6 9 0 B option की है 3 9 0 6 9 C option की है 3 9 6 9 0 और D option की है 3 9 9 6 और 0 ठीक है सो देख दियां की कौने का सही answer दिनना है ठीक है सो जो गल्द answer भी देनेंगे हो भी कोई problem नी ठीक है ओना नो पता लाग जेगा अप अगली वीडियो देवेच आप गल कर लमागे सो तुसी यह दा जो भी answer है कमेंट बॉक्स देवेच तुसी जरूर answer देओ सो वीडियो दे अखीर तक बने रहें ली तोडे सारे अंदा तनवाद अजयो देवेच जरूर